स्टूडेंट्स, आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे large intestine के बारे में। Large intestine में absorption of water and defecation कैसे होती है। डिफिकेशन का मतलब होता है कि removal of wastage. After the digested product of our bite have been absorbed in the blood, the remaining mass enters large intestine. Last lecture में हमने पढ़ा था कि जो भी हम फूड खाते हैं तो एलिमेंट्री कैनाल से मूव करती हुई आती है स्मॉल intestine में, और स्मॉल intestine में फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं। उन कैपिलरीज का एक जाल होता है जो कि एब्जॉर्ब कर लेता है न्यूट्रिएंट्स को, तो बाकी जो न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब नहीं होते वो large intestine में चले जाते हैं। Large intestine के तीन पार्ट्स होते हैं। एक है caecum, a pouch that forms the T junction with small intestine, जो कि स्मॉल intestine के साथ एक जंक्शन बनाती है जिसे टी जंक्शन कहते हैं। Colon and rectum. From colon water is absorbed into blood. As water is absorbed the solid remains of food are called faeces. तो कोलोन के अंदर जितना भी पानी है वो एब्जॉर्ब हो जाता है। पहले स्मॉल intestine के अंदर जो फूड पार्टिकल्स होते हैं, जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, वो पेस्ट की फॉर्म में होते हैं, लेकिन जैसे ही large intestine में जाते हैं वहाँ पे जब पानी एब्जॉर्ब होता है तो वहाँ पे ये सॉलिड में कन्वर्ट हो जाते हैं और इन्हें फीसिस कहते हैं। फीसिस में ज़्यादातर अनडाइजेस्टेड मटीरियल होता है। Large number of bacteria, slough of cells of alimentary canal. Bacteria होते हैं। इसके अलावा एलिमेंट्री कैनाल के जो उतरे हुए सेल्स होते हैं वो होते हैं, बाइल पिगमेंट होता है और water are also part of faeces. Faeces are temporarily stored in rectum. इसके बाद जो फीसिस हैं वो रेक्टम में स्टोर होते हैं, which opens out through anus, जो कि एनस के ज़रिए से बाहर की तरफ ओपन होता है। अगर हम large intestine के स्ट्रक्चर की बात करें कि large intestine का स्ट्रक्चर किस तरीके का होता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अपेंडिक्स है, अपेंडिक्स के बाद सीकम है। ये ब्राउन सा जो स्ट्रक्चर आपको नज़र आ रहा है, ये ब्राउन सा स्ट्रक्चर जो आपको नज़र आ रहा है ये कोलोन है। इसके बाद ये ब्लू सा जो स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है ये रेक्टम है। रेक्टम में कुछ देर के लिए जो अनडाइजेस्टेड मटेरियल है वो स्टोर होता है और इसके बाद एनस के ज़रिए से बाहर रिमूव कर दिया जाता है। When the rectum is filled up with the feces, it gives rise to a reflex and anus is open for defecation. This reflex is consciously inhibited in adults, but in infants it is controlled involuntary. Involuntary का मतलब होता है कि इस तरह की चीज़ें जो कि हमारे कंट्रोल में नहीं होती।
तो बच्चों के अंदर जो रिफ्लेक्स एक्शन है मतलब एक जो फीलिंग होती है डिफिकेशन की, बच्चों में वो महसूस नहीं होती, लेकिन अडल्ट इसको महसूस कर सकते हैं। During growth child learns to bring this reflex under voluntary control. इसके बाद जब बच्चे ग्रो कर जाते हैं तो डिफिकेशन का जो रिफ्लेक्स है इनके वॉलंटरी कंट्रोल में आ जाता है मतलब इनके कॉन्शियस कंट्रोल में आ जाता है और वो समझ लेते हैं डिफिकेशन के बारे में। Thank you. Next lecture में हम पढ़ेंगे रोल ऑफ लीवर के बारे में।